नमस्कार दोस्तों 18 नवंबर और 18 नवंबर को एक बहुत बड़ा अपडेट मैं आपके सामने प्रेजेंट करने वाला हूँ। जी हाँ, कल ही ये 17 तारीख को अपडेट आई थी। देख रहे हैं जैसा स्क्रीन के पीछे आप देख पा रहे हैं, मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। जी हाँ, 17 तारीख को निर्मला सीतारमन हमारे फाइनेंस मिनिस्टर के तरफ से 17 नवंबर कल एक अपडेट निकली और जिसमें दो स्टॉक्स में जो सरकार की हिस्सेदारी है उसे कम करने के लिए ये बात पहले से ही चल रही थी, बट कल कंफर्मेशन हुआ है। देखिए यहाँ पे दिया गया है, वित्त मंत्री ने कहा मार्च तक बेच दिए जाएंगे एयर इंडिया और भारत पेट्रोलियम। जी हाँ, बीपीसीएल और एयर इंडिया। तो ये कि स्टॉक भारत पेट्रोलियम बीपीसीएल जो कि स्टॉक एक्सचेंजेस पे लिस्टेड है और ये न्यूज़ पहले ही थी बट कंफर्मेशन नहीं था आ, कब तक ये इनका जो हिस्सेदारी है सरकार की वो बेची जाएगी। तो देखिए यहाँ पे वित्त मंत्री सीता निर्मला सीतारमन ने कहा कि मार्च तक एयर इंडिया और भारत पेट्रोलियम को बेच दिया जाएगा। सरकार इन दो कंपनियों को लेकर रेवेन्यू जनरेट करना चाहती है क्योंकि इस साल कर संग्रह में काफ़ी कम रहा है। जी हाँ, तो इससे ये स्टॉक आज तेज़ हो सकता है क्योंकि कंफर्मेशन नहीं हुआ था, बट इसके बावजूद भी ये स्टॉक काफ़ी चल चुका है बीपीसीएल। और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा कि सरकार चाहती है कि मार्च तक एयर इंडिया और oil refinery Bharat petroleum corporation limited BPCL की बिक्री की बिक्री की प्रक्रिया पूरी कर ली जाए। हमारे सहयोगी टाइम्स ऑफ इंडिया को दी इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि अगले साल की शुरुआत में ही ये दोनों काम पूरे हो जाने की उम्मीद है। वित्त मंत्री ने कहा कि सरकार को इन दो कंपनियों को बेचने से इत, इस वित्त वर्ष में एक लाख करोड़ का फ़ायदा होगा। जी हाँ, इसीलिए स्टेक्स बेचे जा रहे हैं। तो बीपीसीएल पे ध्यान रखिए। अभी मैं बीपीसीएल का आपको आ, ट्रेडिंग का पिछले तीन महीने के ट्रेडिंग हिस्ट्री भी दिखाऊंगा। उससे पहले मैं एक और न्यूज़ आपको कंफर्म करा देता हूँ। एक और स्टॉक्स है जिसमें सरकार की हिस्सेदारी को कम की जाएगी और ये स्टॉक अभी चला नहीं है, तो चलिए वो भी देख लेता हूँ। उसके बाद दोनों का ही एक बार मैं चार्ट आपके सामने प्रेजेंट करूँगा, तो वीडियो पे बने रहें। जी हाँ, नेक्स्ट स्टॉक और कोई नहीं, आईओसी है, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन। देखिए यहाँ पे चौदह नवंबर को ये अपडेट आया था, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। मैं थोड़ा सा जूम किए देता हूँ। देखिए चौदह नवंबर को इकोनॉमिक टाइम्स में ये चीज़ पब्लिश्ड हुई थी कि आईओसी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन, ठीक है, 51 परसेंट की हिस्सेदारी है सरकार की और इसे भी कम करना चाहती है। देखिए चौदह नवंबर का ये अपडेट है, ठीक है ना। तो आईओसी पे भी ध्यान रखें, आईओसी उतना नहीं चला जितना बीपीसीएल चल चुका। चौदह नवंबर का ये अपडेट है, इनका क्लियरेंस नहीं हुआ कब तक ये आ, प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगी। यहाँ पे देखिए द गवर्नमेंट में cut its stake to below 50 percent in the Indian Oil Corporation. Economic Times reported, और यहाँ पे पूरी प्रक्रिया के बारे में दिया गया है। Economic Times now in the report said government is looking to become a minority shareholders in the company. It currently holds 51.5 percent in the oil major. The stock 136 पे ट्रेड हो रहा था जिस दिन ये न्यूज आई, और ये काफ़ी इम्पोर्टेंट होगा आईओसी के लिए भी। तो आईओसी पे भी नज़र बनाएं, सिर्फ इंटरडे पर्पस पे नहीं, इसे देख सकते हैं। इसका बिल्कुल भी ये मतलब नहीं है कि आप इस स्टॉक पे बहुत ज़्यादा मात्रा में बाइंग कर लें और फिर बाद में आके हमें कहें। ये न्यूज़ है, जो चीज़ें हैं, जो फैक्ट्स है वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। जो अपडेट्स निकल के आती हैं वो अपडेट्स मैं आपके सामने रखता हूँ। ट्रेडिंग आप अपने हिसाब से कीजिए, बाद में जाके ब्लेम ना कीजिए। इस तरह से हुआ जब बीपीसीएल का ये बात हुई कि बीपीसीएल पे स्टेक जो है गवर्नमेंट का वो कम किया जाएगा और उसका ट्रेडिंग आपको मैं आपके सामने अभी प्रेजेंट करता हूँ, फिर मैं बात करूँगा। तो मैंने बीपीसीएल का चार्ट लगाया आपके सामने। आप जैसा देख पा रहे हैं कि पिछले फ्राइडे को तेरह पंद्रह नवंबर को जब ये स्टॉक क्लोज कर रहा था तो पाँच सौ पाँच रुपये पे इसने अपनी क्लोजिंग दी है। स्टॉक में करेक्शन आया, बट इसका जब हम लोग एक महीने का चार्ट देखेंगे और छः महीने का जब मैं चार्ट लगाऊंगा आपके पास तब आपको नज़र आएगा। देखिए स्टॉक तीन सौ पचपन रुपये से स्टार्ट किया था चलना अगस्त के 27 तारीख को। अगस्त के बाद सितंबर, अक्टूबर और नवंबर में ये स्टॉक ने कितने का हाई लगाया तो पाँच सौ चालीस रुपये का इसने हाई लगाया था। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं पाँच सौ चालीस रुपये का, पैंतालीस रुपये का 52 वीक हाई इनका नज़र आ रहा है और यही हाई इसी अक्टूबर नवंबर के बीच में लगा है। तो स्टॉक काफ़ी तेज़ हुआ था, न्यूज़ फ्लैश हुई थी, तभी मैंने अपने चैनल पे इस पे वीडियो अपलोड किया था कि सरकार अपनी हिस्सेदारी भारत पेट्रोलियम से कम करना चाहती है, दैट मीन्स बेचना चाहती है। और ये काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ थी और जिसके वजह से स्टॉक में बहुत ही ज़बरदस्त तेज़ी हम लोगों को देखने को मिली है। आप इस स्टॉक पे ज़रूर नज़र बनाएं क्योंकि आज इस पे इसका इम्पैक्ट दिखेगा कि इसका जो प्रोसेस है वो एग्जैक्टली मार्च तक कंप्लीट हो सकता है दो हज़ार बीस बीस में। और नेक्स्ट स्टॉक जो आईओसी था वो भी मैं आपके सामने प्रेजेंट करता हूँ, उसका भी चार्ट आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए आईओसी का भी मैंने आपके सामने चार्ट लगा दिया है। इस स्टॉक का 52 वीक हाई है एक सौ सत्तर रुपया। ये स्टॉक पिछले छः महीने पे जब इसका ट्रेडिंग देखिएगा तो ये स्टॉक में थोड़ी सी तेज़ी बनी थी, बट उतना तेज़ नहीं हुआ। 140-45 का हाई बनाने के बाद ये स्टॉक 130 रुपये में अभी मिल रहा है। स्टॉक में भी आ, जो इनकी हिस्सेदारी है सरकार की वो कम करना चाहती है।
तो इस स्टॉक पे भी हो सकता है कि एक तेज़ी हम लोग को देखने को मिले। इसका ये मतलब नहीं कि ये स्टॉक तेज़ ही रहेगा, इस पे न्यूज़ है, वो न्यूज़ मैं आपको कवर करा रहा हूँ। बाकी कंपनी तो बढ़िया है ही, इसमें कोई डाउट नहीं है। इनका डिविडेंड भी बहुत तगड़ा है आईओसी का। तो इस स्टॉक को इस अपडेट के साथ एक नॉलेज पर्पस पे इस वीडियो को लीजिएगा। इसका ट्रेडिंग से आपका कोई लेना देना नहीं है। इस स्टॉक पे अपडेट है, वो मैं अपडेट आप तक पहुंचाया, जो फैक्ट्स है वो मैं आप तक पहुंचाया। तो देखिए इन दोनों दोनों स्टॉक्स को, और उसके बाद आगे जो भी अपडेट्स होंगी हमारा चैनल आप तक ज़रूर पहुंचाएगा। तो इस वीडियो पे इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक बार लाइक कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर डालिए for the genuine and latest information regarding the stock market. Thank you.